Very good morning my dear cadets. आप लोगों ने अपनी परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी होगी, जिसमें अलग-अलग प्रैक्टिस सेट्स और सीरीज़ को बना रहे होंगे। मैं आज आपके NOUN चैप्टर को शुरू कर रहा हूँ और NOUN चैप्टर से रिलेटेड जो एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं और बेसिक ट्रेंड के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनसे रिलेटेड मैंने पॉसिबल एरर्स का एक कलेक्शन बनाया है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। और ये सारे क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम के various natures, nature of questions पर बने हैं। ये कोई क्वेश्चन का रिपीटेशन थॉट नहीं होगा, इसलिए आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो जैसा कि हम देख रहे हैं, सबसे पहले एक NOUN का एक इंट्रोडक्शन करेंगे इसमें। What do you mean by noun? Noun is a word which actually derives और use to derive name of person, name of place, name of things, activities, name of emotions, E T C. जैसे कि अगर बोलें football is an interesting game, तो फुटबॉल नेम ऑफ एक्टिविटी हो गया इसमें। Honesty is the best policy, honesty is a kind of emotion और क्वालिटी हो गया। तो NOUN के चैप्टर का सबसे पहला इंट्रोडक्शन ये होता है आपका। तो NOUN का चैप्टर जो है बहुत आसान है समझना, ये क्वेश्चंस में हम ज़्यादा फोकस करेंगे। तो एक नेक्स्ट लेवल में आते हैं जिससे, जिसके ऊपर सारे क्वेश्चंस बनते हैं। अगर आपने NOUN के इस चैप्टर के ये सारे कैटेगरीज को समझ लिया तो आपके NOUN के सारे क्वेश्चंस बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले NOUN का चैप्टर जब भी, भी होगा तो आपको मान के चलना है NOUN का या तो नंबर, नंबर का केस, नंबर का प्रॉब्लम होगा आपका, नंबर टू NOUN केस का प्रॉब्लम होगा, नंबर नेक्स्ट NOUN जेंडर का क्लियर होगा, क्वेश्चंस होंगे आपके। <clears throat> ये NOUN, ये चैप्टर में NOUN, नंबर, केस, जेंडर, ये तीन अलग-अलग कैटेगरीज में NOUN को समझा गया है इसमें। और NOUN को जब नंबर में समझा जाता है, ये सबसे बड़ा टॉपिक है आपका जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। अगर मुझे इसको परसेंटेज में बताना हो उसमें तो मैं कहना चाहूँगा it is more than seventy percent questions from noun chapter comes from that noun and number sections only. तो NOUN का नंबर वाला सेक्शन जो है, ये नंबर को हम noun phrase and noun form and function की कैटेगरीज में पढ़ते हैं। इसमें आज हम इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे क्वेश्चंस आएंगे मैं आपको बताऊंगा इसमें कि NOUN का केस का प्रॉब्लम है, NOUN का फंक्शन का है, फ्रेज का है कि जेंडर का है। तो ये आपने नई, नए शब्द कुछ लोगों ने सुना होगा कि यार ये कौन सी चीज़ हो गई, तो मैं एक एक एग्जाम्पल से इन सारे वर्ड्स को क्लियर करूंगा। तो उम्मीद है कि आपको एग्जाम्पल समझ में आएगा। तो सबसे पहले काम करते हैं, NOUN का हम नंबर ले लेते हैं। जैसे NOUN का एक नंबर, थोड़ा एक बार दोबारा रिकॉल कर लें, समझ लें एक बार। NOUN है और ये नंबर है, उसी तरह से NOUN है, केस है, NOUN है तो जेंडर है। तो हम NOUN के नंबर को एक बार समझ लेते हैं पहले। तो NOUN का नंबर यानी कि नंबर यानी कि सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म, इसके बारे में कुछ बात हो रही है। तो एक बात देखते हैं इसमें, अ बॉय इज प्लेइंग, तो ए बॉय सिंगुलर है तो इसका वर्ब भी सिंगुलर, यानी कि singular subject always take singular verb. ये प्रोसेस है। NOUN का नंबर है यानी कि नाम सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब। नंबर हमेशा ही सिंगुलर और प्लूरल के सेक्शन से ही आपके क्वेश्चंस को बनाता है इसमें।
यहाँ देखेंगे इसमें बॉयज़ आर प्लेइंग, तो बॉयज़ प्लूरल है तो आर ले रहा है, यानी कि प्लूरल सब्जेक्ट है तो प्लूरल वर्ब होगा। <clears throat> नेक्स्ट सेगमेंट में आते हैं NOUN के केस में। जब भी NOUN के केस से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं आपके, तो कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। टेबल्स लेग, तो टेबल्स लेग गलत हो गया, क्यों हो गया इसमें? क्योंकि नॉन लिविंग के साथ जो है इस तरह से जो एपोस्ट्रोफी एस लिखा जा रहा है, देख रहे हैं आप इसको टेबल के ऊपर एपोस्ट्रोफी एस, ऐसे वर्ड्स गलत होते हैं नॉन लिविंग के साथ, इनको अवॉइड करें, बड़ा कॉमन सा एरर है आपको। तो सही कैसे करें? लेग ऑफ टेबल, यानी कि ऑफ का यूज़ करें इसमें, तो टेबल्स लेग की जगह पर लेग ऑफ टेबल यूज़ करें। उसी तरह से एक दूसरा सेगमेंट जो एग्जाम का बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन आता है आपका इसमें, राम्स एंड सीताज सन। आप देख रहे हैं राम के ऊपर भी एपोस्ट्रोफी लगा हुआ है और सीता के ऊपर भी एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है। जो आपने ये इन्वर्टेड कॉमा जैसा चीज़ देख रहे हैं, इसको एपोस्ट्रोफी एस कहा जाता है। <clears throat> इसका एक सेगमेंट है, हम तो आज क्वेश्चंस करने वाले हैं, सिर्फ इसको देखेंगे जरा अभी। राम्स एंड सीताज सन, ये सेंटेंस गलत क्यों हो गया इसमें? क्योंकि राम और सीता का जो आउटकम है, जो रिजल्टेंट है, सन है, ये दोनों को मिलाकर एक है इसमें। तो ऐसे समय में राम्स एंड सीताज की जगह पर राम और सीताज का ही होना चाहिए, सीता के ऊपर ही एपोस्ट्रोफी होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। एक और एग्जाम्पल लूँगा, अगर ध्यान से सुनेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा। अभी हम देख रहे हैं राम्स एंड सीताज सन, यानी कि एक जो सन है वो सीता और राम का एक है, दोनों को मिलाकर एक सन है। अब मुझे आप बताइए कि अगर राम एंड मोहन्स वाइफ होगा तो वाइफ क्या दोनों की एक होगी? बिल्कुल नहीं होगा। तो ऐसे कंडीशन में ऐसे सेंटेंसेस लिखे जाते हैं, राम्स के ऊपर भी एस लगेगा, मोहन के ऊपर भी लगेगा और वाइफ के ऊपर भी लगेगा। क्यों? क्योंकि इनका दोनों का रिलेशन इनसे सेपरेट है, लेकिन ये सन जो है ये दोनों के साथ अटैच्ड है, इसलिए ऐसे केसेस में एग्जाम के क्वेश्चंस ऐसे आते हैं। मैंने जो आपको रूल बताया एग्जाम में पूछा गया था, इसको हमने देखा है इसमें, आप ध्यान से देखेंगे और आगे इसको और समझ में आएगा आपको। जेंडर, मेल और फीमेल और न्यूट्रल जेंडर जैसी कुछ बातें होती हैं। The PM called its minister, एक छोटा सा सेंटेंस है इसमें। जेंडर मतलब मेल है कि फीमेल, ऐसे क्वेश्चंस भी NOUN के चैप्टर से रहते हैं आपके। <clears throat> तो हम देख रहे हैं the PM called its minister, तो पीएम वर्ड जो है यहाँ पर जो है हमें समझ में नहीं आ रहा कि यह मेल है कि फीमेल है। ऐसे कंडीशन में अगर आपका सब्जेक्ट इस बात को क्लैरिफाई नहीं करता कि ये मेल है कि फीमेल है, तो आपको एक क्लियर इंस्ट्रक्शन है इंग्लिश ग्रामर में कि आप उसको मस्कुलिन जेंडर मानेंगे, यानी मेल जेंडर मानेंगे। तो यहाँ पर द पीएम है, PM called its minister, its तो नॉन लिविंग के लिए होता है और पीएम तो नॉन लिविंग है नहीं। हमें ही she it में से क्या मानना चाहिए? पीएम एक न्यूट्रल जेंडर है, कोई भी हो सकता है, मेल और फीमेल दोनों हो सकते हैं। तो यहाँ पर इट्स गलत होगा क्योंकि इट्स नॉन लिविंग के लिए होता है। यहाँ पर पीएम कॉल्ड his minister होगा। यहाँ पर हिज क्यों होगा, हर क्यों नहीं होगा? क्योंकि इंग्लिश ग्रामर का एक कांस्टेंट है, ये एक एक्सेप्टेबल फॉर्मूला है, एक थॉट है, प्रिंसिपल है, जिसमें कि न्यूट्रल जेंडर को जब हम लेते हैं इसमें, या सॉरी कॉमन जेंडर को जब लेते हैं जो कि मेल और फीमेल दोनों हो सकता है। एग्जाम्पल्स मिलेंगे, टीचर मेल फीमेल दोनों हो सकता है, प्राइम मिनिस्टर मेल फीमेल दोनों हो सकता है, प्रेसिडेंट मेल फीमेल दोनों हो सकते हैं। बहुत सारे ऐसे सेक्शंस हैं जहाँ पर मेल फीमेल दोनों हो सकते हैं। अगर उस वर्ड से हमें क्लियर नहीं हो कि उसका जेंडर क्या है तो उसके लिए जो रिलेटिव वर्ड है उसको हम मेल लिखें, फीमेल लिखें, क्या लिखें, यानी ही लिखें, शी लिखें, क्या लिखें। ऐसा तो है नहीं कि the PM called her minister नहीं हो सकता, हर क्यों नहीं लिखा हमने, इंदिरा गांधी भी तो पीएम थी। तो हमें ध्यान रखना है इसमें कि जब हम बात करेंगे कॉमन जेंडर की, कॉमन जेंडर में अगर जेंडर क्लियर नहीं हो रहा है इसमें तो हम उसको मस्कुलिन जेंडर मानते हैं और हिज का यूज़ करते हैं। एक एग्जाम का सबसे अच्छा क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट आ जाएंगे अभी। अब हम अपने एग्जाम के क्वेश्चंस आते हैं इसमें। एग्जाम के क्वेश्चंस को ज़रा ध्यान से देखेंगे, उसको हम क्लैरिफाई करेंगे इसमें। अब हम प्रैक्टिस सेट में चलेंगे। एग्जाम में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं और कौन-कौन से नेचर के कितने सारे क्वेश्चंस आते हैं इसमें, एक बहुत अच्छा प्रैक्टिस आपको दिया गया। Whenever he goes to Mumbai he stays in five stars hotel, hotels, full stop. ऐसे क्वेश्चंस बड़े इंपॉर्टेंट हैं इसमें। इसमें सिर्फ मैं आपको बिल्कुल टू द पॉइंट आंसर दे रहा हूँ, आपको ज़रा ध्यान रखेंगे इसमें। ऐसे, ऐसे ऑप्शन जब भी एग्जाम में आते हैं, जैसे क्वेश्चन जब भी आते हैं, फाइव स्टार्स होटल्स हमेशा देखिए इसमें। हम देख रहे हैं इसमें कि हमारा NOUN कौन सा है। सबसे पहले NOUN देखें इसमें, तो हमें देख रहे हैं होटल्स NOUN है इसमें, उससे पहले क्या है स्टार्स, और उससे पहले फाइव है। NOUN का एक चैप्टर है जिसमें कि न्यूमरल वैल्यूज़, न्यूमरल अगर NOUN से आते हैं, कुछ NOUN नंबर से भी बनते हैं आपके, तो यहाँ पर हमें देखना है कि ये वर्ड एक दूसरे से कनेक्टेड है और ये होटल्स की बात हो रही है, ही स्टेज होटल्स की बात हो रही है, लेकिन ये होटल क्या है, वो फाइव स्टार है, यानी कि होटल की विशेषता है फाइव स्टार, फाइव और स्टार इसकी विशेषता है, यानी कि ये एडजेक्टिव है। और एडजेक्टिव जो है हमेशा ही अपने ओरिजिनल या नॉर्मल फॉर्म में होगा, उसका प्लूरल फॉर्म नहीं बनाया जा सकता। तो होटल्स एक NOUN है, होटल का होटल्स किया जा सकता है, बट स्टार का स्टार्स नहीं किया जा सकता। तो हमें ध्यान रखना होगा कि जब भी ऐसे सेंटेंसेज आते हैं आपको फाइव स्टार्स होटल आ सकते हैं इसमें, इसमें और भी आगे एग्जाम्पल बताऊंगा, हंड्रेड, हंड्रेड रुपी नोट्स आ सकते हैं इसमें। तो हमें लास्ट वाले वर्ड को NOUN मानना है और उससे पहले वाले वर्ड को उसकी एडजेक्टिव विशेषता बताने वाली माननी है और उसका कभी प्लूरल नहीं बनाना। तो आंसर हो जाएगा आपका फाइव स्टार होटल्स। यहाँ पर होटल्स होना चाहिए, स्टार में एस नहीं लगेगा क्योंकि एडजेक्टिव का प्लूरल फॉर्म नहीं होता, इस बात का ध्यान रखें। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, Sachin scored a fifty in the first inning. एक क्वेश्चन देखते हैं इसमें, हमें पता है इसमें कि जब भी NOUN प्लूरल होता है, यहाँ पर NOUN है नंबर का क्वेश्चन है इसमें, NOUN का नंबर, नंबर सिंगुलर है कि प्लूरल है, तो ज़्यादा हम ज़रा ध्यान से देखें इसमें ए फिफ्टी की बात हो रही है, फिफ्टी यानी पचास, यानी कि वन से अधिक, एक से अधिक जब भी हम NOUN की बात करते हैं तो उसको प्लूरल कंसीडर किया जाता है।
ग्रामर में मैथमेटिकल जो कंसेप्ट है उससे रिलेटेड कुछ डिस्प्यूट्स हैं, लेकिन वो वर्ब से रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं, यहाँ पर उसको नहीं जोड़ेंगे आप इसमें। यहाँ पर 50 जो है, ये 50 नंबर को बता रहा है इसमें, he scored a 50 in the first innings. यहाँ पर 50 सिंगुलर है कि प्लूरल है, 50 एक से ज़्यादा है तो प्लूरल ही है, तो आर्टिकल ए का यूज़ यहाँ पर गलत है, क्योंकि ए का यूज़ आर्टिकल तभी करेंगे NOUN के साथ जब वो सिंगुलर फॉर्म में होगा, जैसे कि a boy, a teacher, a friend. लेकिन यहाँ पर तो 50 है, तो 50 के साथ हम आर्टिकल ए का यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि एक 50 रन नहीं होता, 50 रन अपने आप में है, एक से ज़्यादा है और प्लूरल फॉर्म में, तो यहाँ पर बी का एरर इसको कंसीडर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें, there are three thousands, there are three thousands workers in the factory and all are on token strike. हमें दोबारा वही वाला रूल हमें ध्यान रखना है इसमें, there are three thousands workers. यहाँ पर NOUN के चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट रूल जो मैंने पहले भी बताया आपको कि ये वर्कर जो है आपका, वर्कर्स जो है ये NOUN है, इसको जरा ध्यान देखें, वर्कर्स NOUN है, लेकिन ये NOUN की विशेषता क्या बताता है, एडजेक्टिव। थाउजेंड, थ्री थाउजेंड, तो ये थ्री थाउजेंड जो है आपका ये वर्कर की विशेषता बता रहा है, यानी कि वर्कर कितने हैं, तीन हज़ार है, तो तीन हज़ार हैं, तो NOUN जो है आपका वर्कर का वर्कर्स तो किया जा सकता है, NOUN can be singular और प्लूरल, लेकिन एडजेक्टिव रिमेन्स अनटच्ड। तो यहाँ पर थ्री थाउजेंड्स की जगह पर थ्री थाउजेंड वर्कर्स होना चाहिए। हमेशा ध्यान रखें इसमें, ऐसे एग्जाम्पल एग्जाम क्वेश्चंस एग्जाम के सबसे फेवरेट हैं। NOUN को पता करें और उससे पहले NOUN को बताने वाले जो एक्सप्रेशंस हैं जिनको हम जनरली एडजेक्टिव कहते हैं इसमें, तो उनको हमें उनके नॉर्मल फॉर्म में रखना, उनका प्लूरल फॉर्म नहीं बनाना है, क्योंकि NOUN has right to become singular and plural only. तो यहाँ पर थ्री थाउजेंड्स वर्कर्स की जगह पर थाउजेंड वर्कर्स होना चाहिए। नेक्स्ट एक डिफरेंट डायमेंशन का क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। All his sister in laws are extremely cooperative and she doesn't miss her real sister at all. ऐसे क्वेश्चन जरा ध्यान देखें इसमें जो हाइफन से बने रहते हैं, जिसमें कि सिस्टर इन लॉज, ऐसे इन लॉज के साथ ऐसे वाले क्वेश्चंस भी रहते हैं, brother in laws, sister in laws, governor general, ऐसे करके हाइफन वाले क्वेश्चंस भी रहते हैं इसमें। तो यहाँ पर ये वाले क्वेश्चन जो है ये कंपाउंड NOUN का क्वेश्चन बनता है आपका। तो जब भी हम कोई ऐसा सेंटेंस देखें जिसमें कि NOUN का फॉर्म जो है हाइफन के साथ है और एक प्रीपोजिशन जुड़ा हुआ, आप बिल्कुल एकदम डायरेक्ट हिट क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको मैं, यानी कि sister in law, sister in laws में हम देख रहे हैं कि दो अलग अलग लॉ भी एक NOUN है, सिस्टर भी एक NOUN है आपका, बीच में इन प्रीपोजिशन है आपका। तो ऐसे समय में जब इनको प्लूरल बनाना होगा तो हमें प्लूरल किसको बनाना चाहिए, ये एक एग्जाम का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा। हमें ध्यान रखना चाहिए प्रीपोजिशन से पहले वाला वर्ड ही सिर्फ प्लूरल बनेगा।
प्रीपोजिशन से पहले वाला वर्ड ही प्लूरल बनेगा। आप कहेंगे इसको प्लूरल के क्यों बनाएं, क्योंकि ऑल हमेशा ही प्लूरल के लिए डिमांड करता है, ऑल बॉयज़ होगा, ऑल बॉय नहीं होगा। तो इसी तरह से यहाँ पर इंडिकेशन है all his sister in laws, तो लॉज में एस लगाकर ये एरर किया गया है, क्योंकि ग्रामर का NOUN का रूल जो कहता है आपका इसमें कि जब भी, भी कोई NOUN प्रीपोजिशन के साथ बनता है इसमें, तो प्रीपोजिशन से आने वाला पहले वाला जो वर्ड होगा उसी का ही प्लूरल बनाएंगे, उसका बाद वाला प्लूरल फॉर्म नहीं बनेगा। तो आंसर हो जाएगा सिस्टर्स इन लॉ, तो ये एस आपका सिस्टर्स में चला जाना चाहिए। ये एग्जाम के क्वेश्चंस को हर एक सेगमेंट में इंप्लीमेंट करेंगे इसमें, जिसमें आपका बीच में प्रीपोजिशन लगा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आएंगे अभी हम लोग। The management committee was divided in their opinion. ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका इसमें। जब भी हम कोई ऐसी बात करें जो कि NOUN के चैप्टर में आपका, NOUN के चैप्टर में हमें पता होना चाहिए कुछ ऐसे NOUN होते हैं जो कि कंपाउंड NOUN के नेचर में रहते हैं, कुछ NOUN जो है सिंगुलर फॉर्म को एक्सप्रेस कर रहे होते हैं इसमें। जैसे कि हम देख रहे हैं मैनेजमेंट कमेटी में आ रही है, तो कमेटी का हमें फॉर्म देखना है कि इसका फॉर्म सिंगुलर है कि प्लूरल है, सबसे पहले ये देखना है। द मैनेजमेंट कमेटी, तो कमेटी एक होती है, यानी कि पांच लोगों के मिलकर एक कमेटी होती है इसमें, तो पांच लोगों के मिलकर इसका आउटकम क्या बन रहा है, एक है, तो कमेटी तो हो गई सिंगुलर, तो हमेशा इसके साथ सिंगुलर वर्ब यूज़ किया जाता है। ये एक बहुत सी, बहुत ही कॉमन सा कंसेप्ट है। लेकिन जब भी हम, जब भी हम ऐसे वर्ड जो कि ग्रुप के साथ एक्सप्रेस करते हैं, जैसे टीम हो गया आपका, ज्यूरी हो गया, जजों का बेंच ज्यूरी होता है आपका, मेंबर्स का एक कमेटी हो गया इसमें, तो ऐसे को हमें सिंगुलर मानना है इसमें और सिंगुलर वर्ब का यूज़ करना है। लेकिन जब इनके साथ डिवाइडेड, कौन-कौन से वर्ड, डिवाइडेड हो गया, फ्रैक्चर्ड हो गया, नॉट यूनानिमस हो गया, ऐसे वर्ड अगर यूज़ हो जाए तब ये बन जाते हैं एक से ज़्यादा, क्योंकि एक कमेटी में कितने लोग हैं वो तो सब मिलकर एक ही हुए, लेकिन यहाँ पर जब डिवाइड हो गया तो कम से कम तो दो डिवाइड होगा। मान लेते हैं दस लोगों की एक कमेटी है तो डिवाइड होकर तो पाँच और पाँच दो कमेटी हो गई, दो ग्रुप बन गया आपका। तो ऐसे समय में हमें हमारा ग्रुप जो है डिवीज़न होने पर इनको हमें प्लूरल कंसीडर करना है और उसके साथ वर्ब भी प्लूरल आ जाएगा। तो यहाँ पर डिवाइडेड वर्ड शो कर रहा है कि ये कमेटी जो है ये कम से कम तो दो भाग में बटी है, एक से ज़्यादा भाग में बटी है, तो ये एक से ज़्यादा का एक्सप्रेशन दे रही है और इसलिए यहाँ पर ये वर्ब जो है ये वॉज लगा हुआ है, इसको वर करना होगा, क्योंकि द मैनेजमेंट कमेटी जो है यहाँ पर ये डिवाइडेड होने की बात हो रही है, एक नहीं है, और एक से ज़्यादा जो भी होगा वो प्लूरल होगा।
अभी हम देखें NOUN का एक ऐसा फॉर्म है, NOUN एंड नंबर का फॉर्म आता है। कुछ ऐसे वर्ड्स रहते हैं जिनका जिनका फॉर्म जो है NOUN का फॉर्म ऐसा ही कंसीडर होता है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। द जज issued summon to the chairman of the company because he did not obey the honourable court. यहाँ पर हम ध्यान देंगे इसमें समन वर्ड को लें, बड़ा कॉमन सा सेंटेंस में आता है ये, बहुत सारे क्वेश्चंस में आ चुका है। समन वर्ड का मतलब होता है, एक्चुअली ये एग्जिस्ट करता है summons, that word is summons, लेकिन ये एरर में दिया गया है इसमें। समन डज नॉट एग्जिस्ट, तो इसको हमें समन्स लिखना चाहिए क्योंकि कुछ वर्ड एग्जिस्ट नहीं करता। जैसे कि आपने न्यूज़, न्यूज़ में न्यू करके सुना है क्या, तो वो तो शब्द का अर्थ ही बदल जाएगा। उसी तरह से कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनका एग्जिस्टेंस हमेशा ही एस के साथ बनता है। तो ये हम देख रहे हैं इसमें समन वर्ड जो है इसका लिटरली मीनिंग जो होता है इसमें order of the court, court का आदेश को कहते हैं और समन, समन्स कहते हैं। तो यहाँ पर ये वर्ड समन्स जो है एक एरर पार्ट है आपका, तो समन्स की जगह पर, समन की जगह पर समन्स करना चाहिए, समन्स, क्योंकि ये वर्ड एग्जिस्ट नहीं करता बिना एस के। जैसे कि चश्मा, चश्मे को हम कहते हैं स्पेक्टिकल्स, तो स्पेक्टिकल्स में एस हटा देंगे तो वो वर्ड एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इसी, इसी तरह से कुछ NOUN के कुछ वर्ड्स फॉर्म बने हुए हैं जिसमें कि समन एक इंपॉर्टेंट वर्ड है जो एग्जाम में पूछा जाता है। अब हम देखेंगे दोबारा उसी टाइप का क्वेश्चन जो कि आपको समझने में आसानी हो गया। The jury have decided the case and gave its decision. यहाँ पर देख रहे हैं jury have decided the case and gave its decision. अब ज्यूरी को कहते हैं जज, ग्रुप ऑफ जजेस। ग्रुप ऑफ जजेस यानी किसी भी बड़े फैसले को लेने के लिए एक से ज़्यादा जब जज होते हैं तो उनको ज्यूरी कहा जाता है। तो ज्यूरी जब मिलती है इसमें तो जाहिर सी बात है ये कलेक्टिव NOUN है, कलेक्टिव NOUN, तो एक से ज़्यादा सब्जेक्ट मिलकर एक बना रही है, ये कलेक्टिव है। तो कलेक्टिव में हम देखेंगे क्या ये डिवाइड हो रही है क्या, कहीं पर दिख रहा है डिवाइड हो रही है, डिसाइडेड द केस, कहीं पर भी डिवीज़न जैसी बात नहीं हो रही है। तो यहाँ पर हमें ज्यूरी को मानना है सिंगुलर क्योंकि ये कलेक्टिव है, और ये है वर्ड गलत हो गया, इसमें हैज़ होना चाहिए क्योंकि पहले वाले क्वेश्चंस में भी हमने इस चीज़ को देखा था इसमें कि जब भी हमारा कलेक्टिव NOUN होगा उसको हमें सिंगुलर कंसीडर करना है, जब तक, कब तक, कब तक सिंगुलर करना है, जब तक कि वो एक है। लेकिन डिवाइडेड वर्ड यूज़ हो गया, फ्रैक्चर्ड वर्ड यूज़ हो गया, नॉट यूनानिमस यूज़ हो गया, तब ये प्लूरल हो जाते हैं। तो लेकिन यहाँ पर तो ऐसा कोई भी वर्ड यूज़ नहीं हुआ, तो ज्यूरी हैव की जगह पर ज्यूरी हैज़ हो जाएगा क्योंकि ज्यूरी यहाँ पर सिंगुलर कंसीडर हो रही है और सिंगुलर के साथ verb singular, have plural verb है और इसका सिंगुलर हैज़ हो जाएगा। The thieves broke our doors lock when we were not at home. अब यहाँ पर हम देखेंगे ये NOUN का केस वाला फॉर्म, स्टार्टिंग में हमने NOUN देखा था इसमें कितने पार्ट में डिवाइडेड है, तो NOUN का केस है। जब इस तरह से वर्ड लिखा जाता है तो हम इसको कहते हैं एपोस्ट्रोफी एस, एपोस्ट्रोफी एस है ना, डोर के ऊपर एपोस्ट्रोफी और फिर लगा दिया एस, तो एपोस्ट्रोफी एस इसको कहते हैं। हमेशा ध्यान रखिए ये एपोस्ट्रोफी एस जो है ये हमेशा ही लिविंग के साथ ही लगा, लगाना चाहिए इसमें। और ये नॉन लिविंग के साथ जो है ये रिस्ट्रिक्टेड है, ये मेजॉरिटी ऑफ केसेस में रिस्ट्रिक्टेड है एक्सेप्ट सम एग्जाम्पल्स, एक्सेप्शंस। तो यहाँ पर आवर डोर्स लॉक, ये डोर को आप लिविंग मानते हैं, नॉन लिविंग मानते हैं, दरवाज़ा जो है नॉन लिविंग है, तो यहाँ पर डोर्स लॉक गलत हो गया आपका। इसी तरह से अगर कार्स टायर्स, कार्स टायर लिखा होता, कार का टायर, तो ये एक्चुअली सेंस क्या देता है, डोर एपोस्ट्रोफी एस डोर का लॉक, कार एपोस्ट्रोफी एस कार का टायर, ऐसा सेंस देता है। Table leg, tables leg, table का पैर, यानी कि इस तरह से इनका रिलेशन दिया जाता है। तो हम यहाँ पर दिखा रहे हैं डोर्स लॉक वर्ड जो है ये तो नॉन लिविंग है ये, और जब नॉन लिविंग के लिए एपोस्ट्रोफी यूज़ होगा तो ये गलत हो जाएगा। इसको सही करने के लिए क्या करना होगा, क्या करना होगा, ऑफ का यूज़ करना होगा, लॉक ऑफ डोर लगाना होगा, लॉक ऑफ डोर लगाना होगा, ऑफ का यूज़ करना होगा, एपोस्ट्रोफी को हटा देंगे तो क्या हो जाएगा इसमें, our lock of door when we were not at home, इस तरह से यूज़ करें। नेक्स्ट डायमेंशन का क्वेश्चन है, मैंने सभी NOUN के चैप्टर के जो अलग-अलग सेक्शंस होते हैं उन सभी के क्वेश्चंस रखे हैं इसमें। The writer of this poetry is Wordsworth, इस सेक्शन को ज़रा देखें, NOUN का चैप्टर है इसमें, राइटर ऑफ दिस पोएट्री, ये NOUN के फ्रेज को देखें, फ्रेज वाला ही मैंने वर्ड लिखा था इसमें, पोएट्री वर्ड दिस के साथ जुड़ा हुआ है। जब भी दिस का यूज़ करेंगे तो उसके साथ सब्जेक्ट हमेशा सिंगुलर आता है, सिंगुलर यानी कि यहाँ पर ये इंडिकेशन हो रहा है कि राइटर का इस पोएट्री की बात हो रही है, और हमें पता होना चाहिए कि पोएट्री तो कलेक्शन है, ये तो अनकाउंटेबल है, जबकि यहाँ पर ये पोएम वर्ड का सेंस देना चाहिए, यानी कि एक कृति की बात करें, अगर suppose poet has created something new, something new, तो it means that you are talking about one poem, एक कविता की बात कर रहे हैं। पोएट्री तो अनकाउंटेबल है, सीरीज ऑफ, uh, कलेक्शंस हैं इसमें, तो यहाँ पर the writer of this poetry की जगह पर पोएम होना चाहिए, क्योंकि पोएट्री जो है दिस के साथ यूज़ नहीं हो सकता, क्योंकि दिस तो सिंगुलर सेंस की बात करता है और पोएम आपका सिंगुलर है, पोएट्री तो कलेक्शन है। तो यहाँ पर हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि दिस के साथ पोएम का यूज़ करें। एक नया डायमेंशन का क्वेश्चन, बहुत ही डिफरेंट सा क्वेश्चन है, बहुत सारे एरर्स लोग इसमें समझ नहीं पाते हैं। The Vaidyas have been living here for about a decade. अब यहाँ सेंटेंस को देखें, जब भी हम एपोस्ट्रोफी एस का यूज़ करें एग्जाम में, एपोस्ट्रोफी एस का, तो हमें पता होना चाहिए वो सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए होना चाहिए, सिंगुलर सब्जेक्ट, यानी कि जैसे राम का पेन, तो राम एपोस्ट्रोफी एस पेन, राम का पेन। लेकिन अगर हमें प्लूरल लगाना होता है तो उसके नियम बदल जाते हैं, तो इसलिए हम थोड़ा सा ध्यान रखें। The Vaidyas have been living here for about a decade. अच्छा एक बात बताइए, द वैद्याज लिखा हुआ है, वैद्या एपोस्ट्रोफी एस, तो ये एपोस्ट्रोफी एस तो हमने बताया ना अभी सिंगुलर के लिए लगता है इसमें, तो ये घर जो है वैद्याज का घर है ये, तो वैद्याज का घर सिंगुलर के लिए सिंगुलर कहा जा रहा है प्लूरल के लिए, तो have a look over have, have indicate करता है ये प्लूरल है, यानी कि वैद्यास का घर जो बोल रहा बोला जा रहा है ये एक प्लूरल फॉर्म के लिए बोला जा रहा है। तो ये वैद्या जो है एक आदमी का घर नहीं है, वैद्यास बहुत सारे वैद्यास, जैसे राहुल वैद्य हो गया, सुजाता वैद्य हो गया, तो बहुत सारे वैद्य लोगों का मिलकर वैद्यास हुआ। तो जैसे कि बहुत सारे रिवर मिलकर रिवर का रिवर्स बन जाते हैं, बहुत सारे पोएम पोएम्स बन जाते हैं, तो बहुत सारे वैद्या वैद्याज हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये अननेसेसरी एपिस्ट्रोफी एस लगाया हुआ है, इसको हमें हटा देना चाहिए और द वैद्याज करना चाहिए, वैद्याज करना चाहिए, क्योंकि Vaidyas have been living here, सारे वैद्याज रहते हैं, have been क्योंकि have plural है, तो सभी वैद्याज रह रहे हैं यहाँ पर, ऐसा सेंटेंस बन रहा है, एक वैद्या नहीं रह रहा है। एक क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एपोस्ट्रोफी है सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए होता है और इसलिए ये गलत हो गया। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन का एरर देख रहे हैं इसमें। They left their luggages at home by mistake and went to the railway station. Luggages, कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिनका प्लूरल फॉर्म एग्जिस्ट नहीं करता है, जैसे कि लगेजेस, इसको हमें, ये बहुत ही कॉमन सा एरर है, हमेशा ध्यान रखें, बैगेज, लगेज, ऐसे वर्ड जो हैं हमेशा ही सिंगुलर फॉर्म में यूज़ होते हैं और इनका हमेशा ही सिंगुलर फॉर्म और इनका फंक्शन वर्ब भी इनका सिंगुलर लिया जाता है। तो यहाँ पर लगेजेस की जगह पर लगेज यूज़ करें। The paintings of natural sceneries, यहाँ पर भी ध्यान रखें इसमें, जब भी कोई सीनरी वर्ड आता है आंख बंद करके एकदम ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना इसमें। सीनरीज वर्ड का सीनरीज नहीं बनता है, ये सिर्फ सीनरी, सीनरी ही वर्ड एग्जिस्ट होगा। There shouldn't be the plural form of scenery, scenery word should be existed, यानी कि सीनरीज को हटाकर सीनरी करें। सिंपल सा एरर कर दें इसको। I think this book is not your book, it is somebody's else. बहुत एग्जाम का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये, इट इज समबडीज एल्स। देखिए हम एपोस्ट्रोफी एस केस वाले फॉर्म का यूज़ कर रहे हैं इसमें, समबडी के साथ एस लगता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन ध्यान रखें इसमें समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, नोबडी, जब भी ऐसे शब्द यूज़ हों उनके साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं। लेकिन अगर एल्स लग गया किसी के साथ भी, एवरीबडी एल्स, तो एपोस्ट्रोफी एस कभी भी सिर्फ एल्स के साथ ही लगेगा, फिर इनके साथ नहीं लग पाएगा। इस बात को ज़रूर ध्यान रखें इसमें, समबडी, एवरीबडी, नोबडी, ये सभी के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगेगा, लेकिन एल्स के यूज़ होने के बाद ये एपोस्ट्रोफी एस जो है ये यहाँ पर चला जाएगा और इसका यूज़ यहाँ कंसीडर होगा। तो यहाँ पर ये गलती है आपकी। I went to temple with my parents, aunts and cousin sisters. यहाँ पर ध्यान रखिए, ये भी बड़ा कॉमन सा एरर है, बहुत जल्दी टाइम नहीं लगता है इसमें। जब भी हम कज़न यूज़ करते हैं इसमें तो ब्रदर एंड सिस्टर्स को अवॉइड करेंगे, ये एक एरर पार्ट है आपका। So we should avoid sister और brother with cousin.
Next, he was advised to take two spoons full of medicine three times a day. बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ये आपका कंपाउंड NOUN का है, इससे भी बहुत अच्छे क्वेश्चंस आते हैं आपके। He was advised to take two spoons full of medicine three times a day. यहाँ पर देखेंगे टू स्पून्स फुल, यानी कि टू और स्पून्स फुल, ये फुल वाला एरर जो है एग्जाम का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, एक अलग सा क्वेश्चन बनता है इसमें। जब भी, भी किसी सेंटेंस में फुल देखें तो इस बात का ध्यान रखें इसमें कि ये फुल का प्लूरल फॉर्म फुल्स से बनाया जाएगा, फुल्स, जैसे कि स्पून फुल्स हो गया, स्पून फुल, कप फुल, ऐसे करके कौन कौन से वर्ड हैं, cup full, spoon full, glass full, ऐसे वर्ड है। तो जब भी कोई वर्ड, दो वर्ड, फुल भी एक NOUN है, स्पून भी एक NOUN है, तो स्पून और फुल अगर मिलता है तो स्पून फुल बनेगा। लेकिन अगर इससे एक से ज़्यादा हो, जैसे दो स्पून फुल की बात हो रही है, तो इसका प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए सिर्फ फुल के बाद ही ऐसा लग सकता है, पहले नहीं लगेगा। फुल के साथ यूज़ होने वाले जो भी NOUN होंगे उनमें प्लूरल फॉर्म उसका लास्ट में एस लगाने से ही बनेगा, पहले वाले वर्ड के साथ एस नहीं लगाना है। जैसे कि स्पून्स नहीं बनेगा, स्पून और फुल्स बनेगा। नेक्स्ट अगर वर्ड कर लें इसमें, जैसे कि हम कप फुल बात करते हैं, तो कप फुल में भी कप फुल्स बनेगा, कप्स फुल्स नहीं बन सकता। तो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट एरर है फुल के साथ, ये भी रिसेंट एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें, two towns after towns were conquered by him but he found no peace. यहाँ पर बहुत अच्छा एरर है आपका। जब भी कोई दो NOUN, सिमिलर टू नाउन्स, अगर बीच में किसी प्रीपोजिशन से यूज होता है, बड़ा अच्छा एग्जाम का एरर है आपका, तो always and ever remember that both the noun should be used in singular form. तो टाउन्स आफ्टर टाउन्स, आफ्टर एक प्रीपोजिशन है, दो NOUN है आपके, तो यहाँ पर प्रीपोजिशन के यूज़ होने से ये दोनों NOUN को सिंगुलर फॉर्म में यूज़ होना होगा। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। Doors to door, door to door marketing is good, बहुत सारे ऐसे वर्ड होते हैं। तो यहाँ पर टाउन्स आफ्टर टाउन्स की जगह पर टाउन आफ्टर टाउन का यूज़ करेंगे तो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Mister Sunil Nagar took the photographs of grazing cattles in his village. ये भी एग्जाम के ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि NOUN के चैप्टर से बड़े कॉन्स्टेंटली आते हैं। इसमें कैटल वर्ड जो है मवेशी कहते हैं, मवेशी, गाय बकरी, गाय जो कैटल रहते हैं आपके, और ये कैटल का एस फॉर्म प्लूरल यूज़ नहीं होता। हमेशा ध्यान रखें, कैटल हमेशा ही सिंगुलर, ये फॉर्म का सिंगुलर फॉर्म ही रहेगा, इसका सिर्फ वर्ब प्लूरल बनता है। कैटल वर्ड को कैटल्स लिखना इनकरेक्ट है और इसलिए इसका फॉर्म यहाँ पर कैटल होना चाहिए, कैटल्स नहीं होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The king was very proud as his cavalry was very strong. यहाँ पर एक दूसरा सेगमेंट देखने को मिल रहा है इसमें। The king was very proud as his cavalry was very strong. कुछ ऐसे वर्ड हैं जो कि लगते सिंगुलर हैं लेकिन होते प्लूरल हैं, जैसे कि पुलिस। पुलिस हमें लगता है सिंगुलर है लेकिन पुलिस हमेशा आर के साथ यूज़ होगा, इज़ के साथ यूज़ नहीं होगा। जैसे कि पीपल लगता है सिंगुलर है लेकिन पीपल are होगा, इज़ नहीं होगा। उसी तरह से कैवलरी, वो भी NOUN का एक सेक्शन है जिसमें कि कैवलरी यूज़ होने पर इसको हमें प्लूरल कंसीडर करना है। इसमें कैवलरी होता क्या है? इसमें ऐसा मिलिट्री का पार्ट जो कि हॉर्स से बना है, military strength which is made up with horse. तो घोड़े के ऊपर जो मिलिट्री फोर्सेस रहती है उनका उनका जो यूनिट होता है उनको कैवलरी कहते हैं इसमें। तो ये कैवलरी जो हो गया आपका, ये एक प्लूरल हो गया फॉर्म में, ये सिंगुलर फॉर्म में फंक्शन इसका प्लूरल है। जैसे कि पुलिस है, सिंगुलर फॉर्म है लेकिन पुलिस are होता है, तो कैवलरी भी दिखता है हमें सिंगुलर, लेकिन इसका फॉर्म जो है, वर्ब जो है, ये हमेशा ही प्लूरल होगा, वाज की जगह पर वर होगा। Cavalry always take plural verb. Next question में आते हैं। The receptionist gave us much informations which we needed. यहाँ पर सेंटेंस को देखें, इसमें NOUN को सीधे हिट करते हैं। इंफॉर्मेशंस, इंफॉर्मेशंस जो है एक अनकाउंटेबल है और इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल का प्लूरल नहीं बनता। हमेशा ध्यान रखें, इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल होने के कारण अनकाउंटेबल NOUN प्लूरल नहीं बनता और इंफॉर्मेशन हमेशा इंफॉर्मेशन ही रहेगा, इस बात का ध्यान रखें इसमें। तो यहाँ पर इस एरर को आप आराम से बना सकते हैं। The receptionist gave us much information which we needed. Next लिखेंगे the students union opposed the present examination system of university. जैसे कि हमने पहले पढ़ा NOUN का केस का फॉर्म है, ये भी बहुत अच्छा एरर है आपका। स्टूडेंट्स एपोस्ट्रोफी एस, अब देखें ये एपोस्ट्रोफी एस तो हमने पहले से पढ़ा था राम्स का, मोहन्स का, तो ये सिंगुलर के साथ होता है। लेकिन अगर पहले से ही वर्ड कोई प्लूरल दे दिया गया है स्टूडेंट्स यानी प्लूरल है, तो ऐसे समय में हमें एपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाना है, हमें सिर्फ एपोस्ट्रोफी लगाना है। हमें क्या करना है, the students apostrophe, बस ये लगाना, एस नहीं लगाना। एस किसके साथ लगाते हैं, सिंगुलर के साथ। अगर यहाँ पर स्टूडेंट होता तब एस लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट्स है तो इसके लिए सिर्फ एपोस्ट्रोफी एस होगा। कुछ एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे कि बॉयज़, तो बॉयज़ हॉस्टल लिखना है तो बॉयज़ लगा हुआ है तो ऊपर से सिर्फ एपोस्ट्रोफी लगाएं, इसको एपोस्ट्रोफी कहते हैं, ये एपोस्ट्रोफी, और सिंगुलर के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगता है। तो यहाँ पर the students plural है और इसलिए इसमें एपोस्ट्रोफी लगेगा, एपोस्ट्रोफी एस नहीं लगेगा। और इस तरीके से आप एरर के क्वेश्चंस को आराम से बना सकते हैं। I hope कि आपको जो है ये एरर के राउंड क्लियर हो गए होंगे। इसमें ऐसे ही एरर्स को जो है अब रिपीटेडली आपको दिया जाएगा, आने वाले एग्जामिनेशन को आप अच्छे से प्रोसीड कर पाए। उम्मीद है कि आप अपने कमेंट्स को ज़रूर शेयर करेंगे। Thanks for watching. जय हिंद।